आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं रचना बंसल। दिल्ली के kanjhawala case में पुलिस रिपोर्ट सौंप चुकी है गृह मंत्रालय को और गृह मंत्रालय ने सख्ती भी दिखा दी है, लेकिन पूरी तरह से सच क्या है, उस रात एग्जैक्ट हुआ क्या था, ये अभी भी दिल्ली के लोग जानना चाहते हैं, ये अभी भी देश के लोग जानना चाहते हैं कि आखिर कैसे 12 से 14 किलोमीटर तक अंजलि को सड़क पर घसीटा गया जिससे कि उसकी जान चली गई। अंजलि का परिवार हालाँकि अभी तक की जो कार्रवाई हुई है उससे संतुष्ट है, लेकिन अंजलि का परिवार फिर भी एक मांग कर रहा है, वो पूछ रहा है कि निधि के खिलाफ कार्रवाई कब होगी, निधि के खिलाफ एक्शन कब होगा। ताजा अपडेट बता देते हैं आपको, गुजरात से एक स्पेशल टीम आई है, फॉरेंसिक टीम आई है, जिसने उस गाड़ी की जांच की है जिस गाड़ी से अंजलि को उस रात घसीटा गया था। फॉरेंसिक टीम ने जांच में पाया है कि हाँ, इसी गाड़ी से अंजलि को घसीटा था और क्या कुछ क्लू हैं वो रिपोर्ट में तैयार करके फिर संबंधित विभाग को सौंपा जाएगा। लेकिन इससे पहले जो फॉरेंसिक जांच हुई थी उसमें यह साफ हुआ था कि अंजलि को उस गाड़ी के नीचे घसीटा तो गया, लेकिन अंजलि उस कार में थी, इस तरह का कोई सबूत फॉरेंसिक टीम को नहीं मिला है। मतलब ये साफ है कि अंजलि उस कार में नहीं थी, अंजलि की उस कार से टक्कर हुई और उसी कार से घसीट कर अंजलि की हत्या कर दी गई। अब तो इसे हत्या ही कहा जाएगा, क्योंकि गृह मंत्रालय ने जब सख्ती से एक्शन की बात कही, चूंकि अंजलि का पूरा परिवार कह रहा था कि हत्या का केस दर्ज होना चाहिए, धारा 302 लगनी चाहिए, और इसी मांग को लेकर अंजलि का पूरा परिवार सुल्तानपुरी थाने के बाहर रात भर धरने पर बैठा रहा था। परिवार कह रहा है ये मांग तो मान ली गई है, गृह मंत्रालय ने इंटरफेयर किया भी है, पुलिस से रिपोर्ट मांगी भी है, और अब जो ये सभी आरोपी हैं इनके खिलाफ धारा 302 के तहत कार्रवाई होगी, यानी कि हत्या का केस इन सभी के खिलाफ दर्ज किया गया है। लेकिन अंजलि का परिवार, अंजलि की मां, अंजलि की नानी, चूंकि भाई बहन तो बहुत छोटे हैं, वो पूछ रहे हैं कि निधि, निधि को लेकर पुलिस ने एक्शन क्या लिया, क्योंकि निधि उस दिन, उस रात को स्कूटी पर अंजलि के साथ में मौजूद थी। निधि जिसने कि अंजलि का एक्सीडेंट होते हुए अपनी आंखों से देखा, निधि जिसने कि ना तो पुलिस को जानकारी दी, ना अंजलि के परिवार को जानकारी दी, और निधि उस रात अपने घर वापस आकर सो गई। दो दिन तक खामोश रही जब तक दिल्ली पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज नहीं निकाल लिया और ये पता नहीं लगा लिया कि अंजलि अकेली नहीं, उसके साथ एक और लड़की थी। तब जाकर खुलासा हुआ कि ये दूसरी लड़की अंजलि नहीं, अंजलि के साथ में निधि भी थी। निधि जिसका बैकग्राउंड ड्रग तस्करी से जुड़ा हुआ है, निधि जिसे 2020 में गिरफ्तार किया गया था, वो ड्रग्स ला रही थी, ड्रग्स के सिलसिले में उसकी गिरफ्तारी हुई थी, अभी जमानत पर बाहर है। निधि जिसके आस पड़ोस के लोग कहते हैं कि चाल चलन ठीक नहीं है, किस वक्त आती है किस वक्त जाती है किसी को कुछ नहीं पता, क्या काम करती है ये कोई नहीं जानता। आस पड़ोस के लोग कह रहे हैं कि उनके बच्चों पर बुरा प्रभाव हो रहा है और इसको यहाँ से हटाना हम चाहते हैं, लेकिन खुद का घर चूंकि लिया हुआ है, पिछले दिनों ही 16 लाख का घर लिया था, अपने घर वालों से बनती नहीं है, निधि अकेली रहती है, ये आस पड़ोस के लोगों का कहना है। लेकिन इन सबके बीच में अंजलि का जो परिवार है वो सवाल पूछ रहा है कि निधि जब इस पूरी घटना की चश्मदीद भी है, निधि जिसने अपनी आंखों के सामने गाड़ी से घसीटते हुए अंजलि को देखा, क्यों पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया? इसीलिए निधि का रोल सस्पिशियस है। निधि जिससे पैसों को लेकर विवाद चल रहा था, उस रात झगड़ा भी हुआ था, अंजलि का परिवार कह रहा है उन सभी आरोपियों के खिलाफ तो धारा 302 के तहत केस दर्ज हो गया है, कार्रवाई हो रही है। फॉरेंसिक लैब में भी जो सबूत है वो भेजे गए हैं। फॉरेंसिक टीम भी स्पेशली गुजरात से दिल्ली आई है जिसने जांच की है, लेकिन अभी भी जांच अधूरी है, अभी भी कार्रवाई अधूरी है। अंजलि का परिवार चाहता है पूरा इंसाफ मिले और निधि के खिलाफ भी एक्शन हो, निधि के खिलाफ भी धारा 302 के तहत केस दर्ज हो। हालांकि कंप्लीट रिपोर्ट अभी चूंकि मीडिया के सामने नहीं है, हमारे सामने नहीं है। पुलिस ने इस पूरी घटना की जांच की है, रिपोर्ट तैयार की है, इसमें निधि की क्या भूमिका है, निधि का क्या इन्वॉल्वमेंट है, इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना होगा। लेकिन वाजिब सवाल है, हम भी पहले दिन से पूछ रहे हैं, निधि के रोल को लेकर सवाल कर रहे हैं। निधि जो कि सस्पिशियस लग रही है, निधि जिसकी बातों में झूठ झलक रहा है, निधि जो कि नॉर्मल इंसान की तरह बिहेव नहीं कर रही, बहुत ही एबनॉर्मल उसका बिहेवियर इस पूरे केस में रहा है कि उसकी दोस्त गिर जाती है, गाड़ी से घसीटती है, उसकी जान चली जाती है और वो आराम से घर पर जाकर सो जाती है, दो दिन तक खामोश रहती है, कहती है कि मैं डर गई थी, कभी कहती है मैं बेहोश हो गई थी। अगर बेहोश हो गई थी तो कैसे उसने अपनी आंखों से अंजलि को गाड़ी से घसीटते हुए देखा? ये वो तमाम सवाल हैं। अंजलि के सिलसिले में हालांकि निधि से लंबी पूछताछ भी पुलिस ने की है, फाइनल रिपोर्ट का इंतजार है और हमें भी इंतजार है। निधि का पूरा सच सामने आना चाहिए, निधि के खिलाफ सख्त एक्शन होना चाहिए।